हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माईटूब चैनल, एक्सरसाइज 5.1 से कुश्चन नमबर 10 करेंगे इंडिगेट विच पेर्स ऑफ एंगल्स आर, ये फिगर आपको दिख रही है, इसके अंदर आपको ये दो एंगल्स इंडिगेट करने हैं कि Vertically Opposite Angles इस फिगर में कौन-कौन है और Linear Pair इस फिगर के अंदर कौन-कौन है तो पहले हम Vertical Opposite Angles के लिए कर लेते हैं, तो Vertical Opposite Angles अब Vertical Opposite Angles वो होते हैं, जब दो Lines intersect होती हैं और बिलकुल ऐसे X जैसा बन जाता है तो जो पूरी तरह से आमने सामने Angles होते हैं, इन्हें हम Vertical Opposite Angles बोलते हैं अब फिगर में देखिए, यहां पे ये Line ऐसे जा रही है, और ये वाली Line ऐसे जा रही है तो ये जो 1 और 4 है न, ये बिलकुल आपस में आमने सामने हैं और इन्ही दो Line ओसे कटने के बाद ये बने है, तो Angle 1 और 4, यहां पे Vertical Opposite Angles है Angle 1 and Angle 4, एक तो ये हो गई, एक और मैं इसमें बताऊँ आपको कि इस Line पे ध्यान दीजिए, ये वाली Line ये हो गई, और इसी Line के उपपर, ये जो दो पूरी Length की Line है न, ये वाली और ये वाली, इसमें दो ये लाइन है, जो पूरी जा रही है इन्टे फोकस कीजिए, तो एक पेर तो 1 और 4 का बन गया, और दूसरा पेर जो यहां है, ये 5 का बन रहा है और 5 के सामने, ये दो एंगल मिलके जितना बड़ा एंगल बन रहा है न, ये 5 के बराबर है यानि एंगल 5 अकेला, एंड, एंगल 2 प्लस एंगल 3, 2 और 3, दोनों मिलके जितना एंगल बन रहा है ये एंगल 5 का वर्टिकल अपोजिट एंगल है, बस इसके अंदर ये दो ही पेर बन रहे है आगे जो है वो है linear pairs, तो second part में हमें बताना है linear pairs इसके अंदर कौन कौन है तो linear pairs पे आफ फोकस करते हैं, पहले समझ लीजे linear pair क्या होते है linear pair के नाम में ही इसका meaning छिपा होता है, line line तो figure में जहां भी आपको कोई straight line दिखाई दे न और वो line के उपर जो एंगल बन रहे हों, वो ही linear pair होते है तो मैं यहां देख रहा हूं कि ये एक straight line है, जो पूरी लंबी वाली line है ये पूरी straight line है, और इस line के left side में इधर angle 5 और angle 4 बना हुआ है तो 4 और 5 ये दोनो angles से straight line बना रहे हैं, यानि कि ये दोनो linear pair है तो एक pair तो ये हो गया है, angle 4 and angle 5 अब इसमें एक और दिखाए देरामिर को, उपर की तरफ देखी आप, ये वाली line को लीजिए इस बार ये जो बिल्कुल सीधी line है, horizontal ये सीधी line जा रही है, इस सीधी line के उपर ये angle 1 बना हुआ है और angle 5 यानि 1 और 5 ये दोनों angle मिलकर बिल्कुल एक सीधी line बन रही है तो 1 और 5 यहाँ पर linear pairs हो गए है, तो दूसरा pair इसके अंदर है angle 1 and angle 5 इन से अलग और कोई pair इसके अंदर बनने रहा है, question खतम तो इस video बस इतना ही, next questions के लिए मिलते हैं, फिर next video में थब तक के लिए, goodbye